Assalamualaikum everyone, welcome back to the channel, उमीद है आप सब लोग खेरियस से होंगे आज की इस वीडियो के अंदर HEC की तरफ से एक important announcement मैं आपके साथ share करूँगा Law Admission Test HEC ने 2023 का पहला Law Admission Test Announce कर दी है अब इसकी last date जो apply करने की है वो 10 January HEC की website के ओपर show हो रही है तो हम expect कर सकते हैं Law Admission Test जो pass के अंदर दो Law Admission Test हुए है उस history को मद्दे नजर रखते हुए हम expect कर सकते हैं कि Law Admission Test 22 जनवरी या 29 जनवरी को होगा most probably 29 जनवरी को Law Admission Test होगा इस हवाले से कुछ updates हैं जो कि मैंने आप लोगों के साथ share करनी है जो कि इसके apply procedure के अंदर इन्होंने changing की है और Law Admission Test का आपको पता है Law Admission Test का कोई syllabus नहीं है तो उसके अंदर उन्होंने कुछ subjects के अंदर changing की है उसके अंदर जो portion वो discuss करते थे उससे हट कर कुछ चीज़ें पूछी जा रही है तो हमारा Law Admission Test का 13 badge announce हो चुका है हम website के थूँ इसकी पीपेशन करवाते हैं पिछले 4 साल से और अगर आप लोग देखना चाते हैं हम किस तरह हां से पीपेशन करवाते हैं तो नीचे WhatsApp का एक number आ रहा होगा आप उसके उपर contact करके हमारे counselor के थूँ डेमो वीडियोस देख सकते हैं कि हम किस तरह हां से इसकी पीपेशन करवाते हैं अब हम लोग बात करते हैं Lloyd Mission Test के apply करने की जो procedure इन्होंने चेंज किया है पिछले दो Lloyd Mission Test की अंदर इन्होंने चेंजिंग की हैं मगर उसके बावजूद भी students काफी दफा मैंने देख्या कि HBL के थुरू simple जिस तरह से चलान उसका pay करना होता था HBL के थुरू online banking को यूज करते हुए चलान students pay कर देते हैं तो online banking का आप लोगों नहीं करनी चलान आपने उस पक तक pay ही नहीं करना Lloyd Mission Test के लिए जहां पर आप apply कर रहे होते हैं तो वहाँ पर generate चलान का एक option आ रहा होता है तो simply आपने उसके उपर click करने हैं आपका चलान generate हो जाएगा वो चलान आपने HBL के अंदर जाकर manually आपने pay करना है pay करने के बाद उसकी आपने picture बनानी है picture बना कर उसको आपने वहाँ पर upload करना है अगर वहाँ पर दिया गया है कि आप इसको PDF में convert करके आपने upload करना है तो आप online Google से उसको convert कर लीजेगा और वहाँ पर आपने PDF attach करना है और फिर उसके बाद test center select करने के बाद आपने वहाँ पर apply कर देना है अच्छा यहाँ पर वह वाले students जो अभी second year के अंदर है law admission test देना चाते हैं तो मैं उनको यहाँ पर encourage करूँगा कि आपने law admission test अभी दे देना है क्योंकि काफी सारे essay institute होते हैं जो कि जून जुलाई के अंदर अपने admissions announce कर देते हैं तो आपने अगर यह वाला law admission test दिया होगा तो आप ऐसे तमाम इदारों के अंदर eligible होंगे law admission लेने के लिए अब इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो HECC ने थोड़ी सी changings की हैं law admission test के हवाले से तो changings in a sense कोई subject change नहीं किया law admission test के अंदर कोई बड़ा सारा इसके अंदर change नहीं आ गया मगर क्योंकि आप जानते हैं कि law admission test का एक तो syllabus भी नहीं है उसके बावजूद हमें जो इसका पता चलता है किस nature के examiner question देता है वो सारा का सारा हमें उसके पास paper से पता चलता है अभी जो घुजशता दो तीन टेस्टू में उसके अंदर जो उर्दू का portion आ रहा है उसके अंदर वो grammar का एड़ कर रहा है अलफाज मतजाद, अलफाज माईनी और अलफाज मतरादिफ उसके इलावा अब grammar के portion को वो टच करने लग गया तो पहले students इस portion को ignore कर देते थे 10 number का ये portion है तो आपके लिए एक एक number कीमती है तो आपने grammar के portion को साथ में जरूर देखना है ऐसा नहीं करना क्योंकि मैंने इसके हवाले से पहले वीडियोस भी बनाई हैं जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि ये तीन तरहां के questions आते हैं आपने बस उसी को prepare करना है तो अब पिछले जो दो टेस्ट हो रहे हैं उसके अंदर के changing आ रही हैं तो grammar का portion आपने साथ में जरूर करना है उसी तरहां के होते हैं कि जो आपके metric और FSE level के होते हैं और उन्हीं किताबों में से आते हैं कोई different इसके अंदर questions नहीं आते और इसके बाद अगर हम लोग बात करें personal statement के हवाले से तो personal statement के अंदर अभी तक काफी सारी variations आई हैं सबसे पहले पूछा जाता था कि आप वकील क्यों बनना चाहते हैं या आप अपना explain करें कि आपको law के अंदर admission क्यों चाहिए और आप इस शोबे के अंदर आकर क्या तबदीलें लेकर आएंगे पहले इस तरह के सवालात आते थे उसके बाद जो है social issues के उपर सवाल आने लगे आजकल जो law admission test के अंदर personal statement पूछी जा रही है उसके अंदर इस तरह की question आते हैं कि भई आप क्या कर सकते हैं मिसाल के तोर पर आपकी personal hobby क्या है आप education के sector के अंदर आकर क्या करना चाहते हैं या पिर आप अपनी pocket money किस तरह से कमा सकते हैं इस तरह के different questions जो है वो आते हैं तो आपने इस तरह के सारे questions जो है वो prepare करने हैं सबसे पहले आपको differentiate करना आना चाहिए कि law admission test के अंदर जो personal statement और essay का portion है मिसाल के तोर पर दोनों के अंदर आपके पास co education से related आपके पास question आगे एक आपने co education के उपर essay लिखना है आप हमारे चैनल को subscribe करें और उमीद करता हूँ आज की इस वीडियो से जो basic आपकी confidence है वो सारी clear हो चुकी होगी तो मिलता हूँ अगले वीडियो में thank you very much अलहाफिस